Dear student, good evening all of you. मैं आपको आज बताऊं, आपके लिए एक खुशखबरी वाली दिन है आज, क्योंकि CBSE बोर्ड ने पूरे इंडिया के बच्चों के लिए जो प्लस वन का Syllabus है या जो प्लस टू का Syllabus है, जो टेंथ का Syllabus है, जो नाइन्थ का Syllabus है, उसको थर्टी परसेंट कम कर दिया है। तो ये जो थर्टी परसेंट जो कम Syllabus किया है, ये कोविड को देखते हुए, लॉकडाउन को देखते हुए किया कि बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई में उतनी ज़्यादा Syllabus कवर नहीं हो पा रही होगी। कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत दिन डिस्टर्बेंस रहा, आगे भी हो सकता है डिस्टर्बेंस रहे। तो प्लस वन एकेडमिक जो स्कूल का Syllabus है एनसीईआरटी का, उसका तीस परसेंट Syllabus कम कर दिया गया है। अब मैं उसका पूरा डिटेल आपको देने जा रहा हूँ। जो डिटेल है उसमें ये नहीं है कि चैप्टर बिल्कुल हटा दिया, चैप्टर के कुछ कंटेंट को कम कर दिया है। तो जिस चैप्टर में जैसे कंटेंट कम किया हुआ है मैं उसको आपको इसे बताने जा रहा हूँ। जैसे, जैसे पहला चैप्टर अगर देखते हैं, chapter one living world, तो लिविंग वर्ल्ड चैप्टर में टेक्सोनोमी एंड सिस्टमेटिक्स को हटा दिया है। टूल्स फॉर स्टडी टेक्सोनोमी जो था उसमें museum, zoological park, herbarium, botanical garden, ठीक है, कीज फॉर आइडेंटिफिकेशन, यानी टेक्सोनोमी टूल्स को हटा दिया है। प्लांट किंगडम में, ठीक है, थैलोफाइटा है, ठीक है, ब्रायोफाइटा भी है, टेरिडोफाइटा भी है, जिम्नोस्पर्म भी है, बट पूरा का पूरा एंजियोस्पर्म हटा दिया है। यानी चैप्टर वन में समझ गए क्या हटाया है? चैप्टर, चैप्टर वन में टेक्सोनोमी एंड सिस्टमेटिक्स को हटाया गया है, ठीक है। उसके बाद टेक्सोनोमी की पूरा का पूरा हटा दिया गया है, यानी कि टेक्सोनोमिक एड जिसको बोलते थे, टेक्सोनोमिक टूल्स जिसको बोलते थे, उसको हटाया गया। प्लांटी किंगडम में एंजियोस्पर्म को पूरा हटा दिया गया, बाकी प्लांटी किंगडम में सब कुछ है, ठीक है। जो आपका थर्ड चैप्टर है, ये जो, जो सेकेंड यूनिट है, उसमें आपको मॉर्फोलॉजी जो हटाया है, तो मॉर्फोलॉजी में क्या हटाया है, तो मतलब रूट, स्टेम, लीफ, फ्रूट और सीड हटा दिया है, उसमें फ्लावर को रखा है। यानी morphology of root, stem, leaf, seed and fruit को हटा दिया, उसमें किसको रखा है, सिर्फ फ्लावर को रखा है। और फैमिली में जो तीन फैमिली पढ़ना था, लिलिएसी, पेप्लियोनेसी यानी फेबेसी और सोलेनेसी, उसमें लिलिएसी और सोलेनेसी को हटा दिया गया है, उसमें पेप्लियोनेसी यानी फेबेसी को ही रखा है। तीन फैमिली में एक ही फैमिली पढ़ना है और फ्लावर पूरा पढ़ना है, बाकी रूट, स्टेम, लीफ सब हट चुका है। उसके बाद एनाटोमी में, एनाटोमी ऑफ Function of different tissue and tissue system, dicot और मोनोकॉट, ये हटा दिया है। सेकेंडरी ग्रोथ भी हटा दिया है, ठीक है। यानी कि जो टिश्यू सिस्टम था ना, उसमें ये सब चीज़ें हटा दिया है, ठीक है। यानी कि उसमें तब बचा क्या, उसमें सेकेंडरी जाइलम यानी कि परमानेंट टिश्यू के बारे में आपको कुछ पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद डाइकॉट ये लीफ, मोनोकॉट लीफ के बारे में पढ़ना है, ठीक है। ये सब चीज़ें पढ़ना है। यानी कि एनाटोमी में 80% पोर्शन आपका हटा दिया गया है, ठीक है, एनाटोमी में। क्लियर है पॉइंट? तो ये चार चैप्टर को कंक्लूड हमने किया। एनिमल टिश्यू में जहां तक बात है, ठीक है, तो आप ये जानिए कि एनिमल टिश्यू में जो मॉर्फोलॉजी था, एनाटॉमी था, यानी function of different system, digestive, circulatory, ये सब जो भी था, फ्रॉग का, कॉकरोच का, अर्थवॉर्म का, ये सब पूरा का पूरा आपका हटा दिया गया है Syllabus से। यानी चैप्टर वन में तीस पर, चैप्टर वन में भी कम कर दिया गया, लगभग फिफ्टी परसेंट Syllabus कम कर दिया गया। चैप्टर, चैप्टर टू में कुछ भी कम नहीं हुआ है, चैप्टर टू इंटैक्ट है, यानी पूरा का पूरा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पूरा पढ़ना है। चैप्टर थर्ड में एंजियोस्पर्म को हटा दिया। चैप्टर फाइव में मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट में रूट, स्टेम, लीफ, फ्रूट और सीड को हटा दिया गया। फ्लावर बचा हुआ है और फैमिली एक बची हुई है। यह मैं कंक्लूड कर रहा हूं फिर से। एनाटॉमी में, ठीक है, मात्र 20% Syllabus आपको बचा है, ठीक है। डिफरेंट टाइप ऑफ वुड पढ़ना है, उसमें, अ, ये डाइ आइसोबायलेटरल लीफ, ठीक है, डॉर्सीवेंट्रल लीफ, ये सब पढ़ना है। उसके बाद स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एनिमल में मैंने फिर से आपको बताना है कि उसमें, ठीक है, जितने भी थे कॉकरोच, ये सब पूरा का पूरा सब कुछ हटा दिया है, यानी कॉकरोच के सारे सिस्टम हटा दिए हैं, ठीक है, उसका, उसका सब कुछ, यानी कॉकरोच पूरा का पूरा हट गया, ठीक है, ये पूरा का पूरा वहाँ पे कॉकरोच अब है ही नहीं। पहले भी क्या हटा हुआ था, अर्थवॉर्म और फ्रॉग, अब कॉकरोच भी हटा दिया है। यानी सिर्फ आपको पढ़ना है टिश्यू चैप्टर में सिर्फ टिश्यू, यानी कि एपिथेलियल टिश्यू, नर्वस टिश्यू, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू और मस्कुलर टिश्यू, ये। उसके बाद जहाँ तक प्लांट फिजियोलॉजी की बात है, जहाँ तक प्लांट फिजियोलॉजी की बात है, उसमें भी आपको बहुत सारे चेंजेस हैं। किस किस चैप्टर में चेंज नहीं है, अब देखिए कि जिसमें चेंज नहीं था वो चैप्टर भी मैंने बताया, ठीक है। अब देखिए स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एनिमल में आपको क्या पढ़ना है, फाइनली बता रहा हूं, उसमें फिर से, उसमें सिर्फ टिश्यू पढ़ना है। उसमें फ्रॉग और अर्थवॉर्म पहले हटा दिया था, कॉकरोच भी हटा दिया है, ठीक है। यानी कि अब उसमें सिर्फ और सिर्फ टिश्यू पढ़ना है, यानी एक से सेवन चैप्टर तक में, ठीक है, यानी कि फर्स्ट चैप्टर में चेंज है, ठीक है, फर्स्ट चैप्टर में चेंज है, थर्ड चैप्टर में चेंज है, ठीक है, उसके बाद फिफ्थ चैप्टर में चेंज है, सिक्स चैप्टर में चेंज है और सेवन चैप्टर में चेंज है, ठीक है। अब आइए प्लांट फिजियोलॉजी। प्लांट फिजियोलॉजी में, ठीक है, अच्छा एक बात बता दूं, ना तो सेल चैप्टर में कोई चेंज है, ना तो सेल स्ट्रक्चर फंक्शन में, ना बायोमोलिकुल्स में, ना आपको सेल डिवीजन चैप्टर में, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, इसलिए आपको डिट्टो पढ़ना है। यानी eight nine ten, eight nine ten four और सेकेंड चैप्टर में कोई भी चेंज नहीं है। क्लियर है पॉइंट? यहां तक हमने आपको पूरा क्लियर बता दिया, ठीक है। यानी कि दस चैप्टर के अंदर, टेन चैप्टर के अंदर, ठीक है, क्या क्या बताया? सेकेंड चैप्टर में कोई चेंज नहीं, ठीक है, सेकेंड कहते हैं, थर्ड चैप्टर में कोई चेंज नहीं, प्लांटी किंगडम में कोई चेंज नहीं, ठीक है, फिफ्थ चैप्टर ये फोर्थ चैप्टर में कोई चेंज नहीं, ठीक है, उसके बाद एट नाइन टेन चैप्टर में कोई भी चेंज नहीं है। बाकी सब में जो चेंज है उसका लिस्ट भी मैं आपको दे रहा हूं साथ में, आप प्लीज उसको देखिएगा। आइए चैप्टर नंबर ग्यारह, चैप्टर नंबर ग्यारह में, ठीक है, जितना भी वाटर ट्रांसपोर्ट की बात थी, active absorption, passive absorption, diffusion, ठीक है, उसके बाद ऑस्मोसिस, ये सारा का सारा हटा दिया गया है Syllabus से, जितना भी ये सब था, ठीक है। मास फ्लो हाइपोथेसिस को भी हटा दिया गया, ठीक है, ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड यानी फ्लोएम के द्वारा जो ट्रांसपोर्ट होता था उसको भी हटा दिया गया है, ट्रांसपिरेशन पुल थ्योरी को भी हटा दिया गया है, ठीक है, रूट प्रेशर और गटेशन को भी हटा दिया गया है, ट्रांसपायरेशन भी हट गया है, एब्जॉर्प्शन भी हट गया है, ये सारा कुछ हटा दिया गया है, ठीक है। तो कहता है ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में क्या बचा, तो उसमें बचा एसेंट ऑफ सैप के बारे में हल्का फुल्का पढ़ना है, ठीक है। यानी कि आप ये समझिए ना कि ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में नाइन्टी परसेंट Syllabus आपका आउट हो चुका है, नाइन्टी परसेंट Syllabus बचा ही नहीं उसमें, यानी ओनली टेन परसेंट सबसे ज़्यादा किसी चैप्टर से अगर टॉपिक को हटा गया है तो वो है ट्रांसपोर्ट इन प्लांट, ओके। तो इससे वो सब हटा दिया गया। अब आइए इसमें टाइप्स ऑफ स्टोमाटा आपको थोड़ा सा पढ़ना है अभी भी, ठीक है, और उसके बाद जो अपटेक यानी कि जो एसेंट ऑफ सैप वगैरह है उसको थोड़ा सा पढ़ना है, बाकी सब कुछ हटा दिया है। मिनरल न्यूट्रिशन में आइए, यानी कि मिनरल न्यूट्रिशन में एक बहुत बड़ा टॉपिक था आपका नाइट्रोजन साइकिल, ये पूरी तरह आपको हटा दिया गया है, ठीक है, पूरी तरह हटा दिया गया है। मैक्रो एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म, उसका रोल जो एक पूरा चार्ट बना हुआ था वो भी पूरी तरह से हटा दिया गया है। डिफिशियंसी सिम्टम, ये सब जो याद करने वाला टॉपिक था बिल्कुल हटा दिया गया है, ठीक है। तो ये जानिए ये सारा का सारा हटा ही दिया गया है। अब देखिए ये जो plant growth and hormone chapter है उसमें आपको जितना भी ग्रोथ का टाइप था, अर्थमेटिक ग्रोथ, ठीक है, ये क्या उसको बोलते हैं, geometric growth, de differentiation, differentiation, ये सारा कुछ, सीड जर्मिनेशन, फोटोपेरियोडिज्म, वर्नलाइजेशन सब हटा दिया है। उसमें सिर्फ बचा है आपको पांच हार्मोन, उसका detail, auxin, cytokinin, gibberellin, ethylene और एब्सिसिक एसिड। इसी पांचों हार्मोन के बारे में सब कुछ आपको पढ़ना है, बाकी सब कुछ हट गया। फोटोपेरियोडिज्म भी हट गया। फोटोपेरियोडिज्म में जो पढ़ना होता था short day plant, long day plant, ठीक है, ये डे न्यूट्रल प्लांट, ये सब हट चुका है, सारा कुछ हट चुका है, ठीक है। अब आइए ह्यूमन फिजियोलॉजी में, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन में आपको 80% चीज़ हटा दिया गया है, ठीक है। उसका डिटेल हमने इसमें वीडियो में डाल रखा है, आप उसके टेक्स्ट को देखिएगा, जो लिखा हुआ है उसको आप गौर से देखिएगा, अंडरलाइन करके आप रख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा, उसमें पूरा दिया हुआ है, ठीक है। तो मैंने आपको डाइजेशन का भी बताया कि उसमें 80% Syllabus आपका निकल चुका है, ठीक है। उसके बाद देखिए लोकोमोशन एंड मूवमेंट में, लोकोमोशन मूवमेंट जो पहला पैराग्राफ है एनसीईआरटी का वो बिल्कुल हट गया है। लोकोमोशन एंड मूवमेंट में सिर्फ आपको सिर्फ पढ़ना है मसल्स के स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी, मसल्स का पूरा स्ट्रक्चर, उसके अंदर मतलब ये सारा कुछ पढ़ना है। और नर्वस कंट्रोल में आई, ईयर, ये सब हट गया है। सेंसरी ऑर्गन जो एक्स्ट्रा में था वो हट गया है। सिर्फ ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को डिटेल में पढ़ना है। Thank you so much.